नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyIQ में। आज हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज के बारे में बात करने वाले हैं। हम लोग atlantification के बारे में बात करने वाले हैं। atlantification मतलब आर्कटिक सी जो है वो अटलांटिक की तरह बन रहा है, मतलब जो atlantic ocean की पानी की कैरेक्टरिस्टिक्स है वो कैरेक्टरिस्टिक्स अभी धीरे-धीरे चल के हम लोग देख सकते हैं या फिर देख पा रहे हैं आर्कटिक सी में। कुछ भाग है आर्कटिक सी में, जैसे कि बैरेंट सी, वहां पे ऑलरेडी कैरेक्टरिस्टिक्स आ चुकी है। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्या है रीजन, क्या है बैकग्राउंड और क्या हो सकता है इंपैक्ट इस atlantification का। तो exam पर्सपेक्टिव से बहुत ही जरूरी टॉपिक है। Let us begin the discussion. लेकिन उससे पहले मैं हूं आपका दोस्त राहुल साईगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं you can follow me on the ID Rahul Sai triple two. मेरा इंस्टाग्राम आईडी सेम है। अगर आपको कोई डाउट है, कोई सवाल है, आप मुझसे कनेक्ट करना चाहते हैं, you can directly message me on Instagram. इसके अलावा StudyIQ आपके लिए खुशखबरी लाया है। We are running a big Diwali sale जहां पे 50% से भी ज्यादा डिस्काउंट है ऑन यूपीएससी कोर्सेस। तो पहले खबर के बारे में बात करते हैं। रिसेंटली एक रिसर्च छपी है नेचर क्लाइमेट चेंज नामक एक जर्नल में, जहां पे ये लिखा गया है वार्मिंग कंडीशंस, मतलब गर्मी बढ़ रही है और आइस लेवल या आइस का वॉल्यूम चेंज हो रहा है, जिसकी वजह से बैरेंट सी एक जगह है Arctic Ocean में, वहां पे हम लोग atlantification देख सकते हैं। So we are going to talk about specifically atlantification of Barents Sea, in general atlantification of Arctic Ocean. Researchers ने यह कहा है कि अगर यही ट्रेंड कंटिन्यू करते रहें तो 2040 तक Barents Sea completely Atlantic Ocean की तरह बन जाएगा, मतलब उसकी पानी की कैरेक्टरिस्टिक सिमिलर हो जाएंगी। और रिसर्चर्स ये भी कहते हैं कि अभी हम लोग कॉन्सिक्वेंसेस नहीं बता सकते हैं, लेकिन एडवर्स कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, unknown consequences which are adverse might happen on the ecosystem and specially on commercial fishing. तो सबसे पहले तो बात करते हैं इस जगह की। अगर हम लोग मैप में बात करें तो Arctic Ocean है यहां पर और atlantic ocean है यहां पर। Arctic Ocean पोलर रीजन की तरफ आता है, पानी यहां पे बहुत ठंडा है। Atlantic Ocean it comes closer to equator. और अगर मैं इन जनरल ओशन करंट की मूवमेंट की बात करूं, मैं आशा करता हूं हमारे व्यूअर्स को पता है कि ओशन करंट्स 0 डिग्री लैटिट्यूड यानी कि इक्वेटर से मूव होते हैं ऊपर, मतलब हीट ट्रांसफर होता है। इक्वेटर जनरली गर्म होता है, यहाँ पे सनलाइट ज्यादा है, इंसोलेशन ज्यादा है, तो यहाँ से हीट ट्रांसफर ऊपर की तरफ होती है। और पोल्स कोल्ड है, तो इसीलिए वाटर ट्रांसफर या हीट ट्रांसफर कुछ इस डायरेक्शन में होता है। और हम लोग जो बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं ओशनिक सर्कुलेशन के बारे में।
अगर मैं ओशनिक सर्कुलेशन की बात करूं तो जो गर्म पानी है, Atlantic Ocean का पानी है, सिंस वो गर्म है, वहां पे सैलिनिटी ज्यादा है, तो उसकी डेंसिटी कम रहेगी, तो वो ऊपर की तरफ फ्लो करेगा। तो ऊपर की तरफ से फ्लो करते हुए वो पोलर रीजन की तरफ जाएगा। पोलर रीजन यानी कि Arctic Ocean का जो पानी है वो ठंडा होता है, उसकी सैलिनिटी कम होती है, तो इसीलिए वो बॉटम से नीचे से इक्वेटर की तरफ मूव होता है। तो इसी तरह से एक ओशनिक सर्कुलेशन बन जाता है, जिसकी वजह से हमारा अर्थ का हीट बजट यानी कि हीट बैलेंस मेंटेन होता है। तो हम लोग अभी जो इस रिसर्च के तहत बात की गई है वो बात की गई है बैरेंट सी के बारे में। बैरेंट सी यहां पे आता है। तो चलिए देखते हैं एक थोड़ा सा बैकग्राउंड कि किसने स्टडी किया है इस पे। और अगर मैं बैकग्राउंड की बात करूं, एक मोज़ैक मिशन रन हो रहा है 2019 से। मोज़ैक का मतलब है multi disciplinary drifting observatory for the study of Arctic climate. तो ये जो मिशन है ये शुरू हुआ था सितंबर 2019 में, इसकी इनिशियल स्टडी निकली है। ये देखना चाहते हैं कि क्लाइमेट चेंज की वजह से आर्कटिक रीजन में उसका क्या इंपैक्ट होने वाला है और eventually rest of the world पे क्या इंपैक्ट हो सकता है। तो इनिशियल जो ऑब्जर्वेशंस है साइंटिस्ट की, वो कहते हैं कि आर्कटिक रीजन में मीथेन, जो फ्रोजन मीथेन है, गर्मी की वजह से आइस मेल्ट हो रहा है और मीथेन जो फ्रोजन थी वो रिलीज हो रहा है, जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग और भी एम्पलीफाई हो जाएगा। उन्होंने अभी तक ये नहीं कहा है कि कितना मीथेन रिलीज होगा, लेकिन जब तक कंप्लीट रिसर्च आ जाएगा एक नंबर तो पता चलेगा, लेकिन तब तक फ्रोजन मीथेन, हम जानते हैं कि मीथेन एक ग्रीन हाउस गैस है, कार्बन डाइऑक्साइड से भी ज्यादा पोटेंशियल है उसका ग्रीन हाउस गैस एमिशन या फिर ग्रीन हाउस पोटेंशियल उसका बहुत ज्यादा है, तो इसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है। तो चलिए इस मिशन की जो स्टडी की गई है देखते हैं इन्होंने Arctic Ocean के बारे में क्या कहा है और जो बैरेंट सी है उसके बारे में उन्होंने स्पेसिफिकली क्या किया। ये मैप है जो टॉप व्यू है Arctic Ocean का पोलर रीजन का। जो मोज़ैक एक्सपेरिमेंट के साइंटिस्ट है उन्होंने ये कहा है कि फ्रोजन मीथेन की मात्रा बढ़ रही है Arctic Ocean में, specifically along the east Siberian coast. और अगर हम लोग नोट करें मीथेन के बारे में, मैंने कहा आपसे कि मीथेन एक ग्रीन हाउस गैस है जिसका green house potential carbon dioxide से भी ज्यादा है। इसके अलावा अगर मैं स्पेसिफिकली इस बैरेंट सी के बारे में बात करूं तो मोज़ैक साइंटिस्ट ने यह कहा है कि बैरेंट सी के आसपास हॉटस्पॉट्स मिले हैं मीथेन के, यानी कि वहां पे गर्मी काफी ज्यादा बढ़ चुकी है और पानी Atlantic Ocean की तरह बन रहा है, इसीलिए टर्म यूज किया जाता है atlantification. तो चलिए इस atlantification को थोड़ा और अच्छे से समझते हैं। अगर आप इस डायग्राम को देखें तो लेफ्ट हैंड साइड में आपको दिखेगा अटलांटिक डोमेन, और Atlantic Ocean का अगर मैं पानी की बात करूं तो Atlantic Ocean नॉर्मली गर्म होता है, पानी गर्म है क्योंकि उसके ऊपर हवा भी गर्म है और लो प्रेशर होता है क्योंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा इंसोलेशन होता है, गर्मी होती है। तो अगर आप इसकी प्रोफाइल देखोगे यहाँ पे ज्यादा स्ट्रेटिफिकेशन नहीं मिलेगा। ये रंग जो है सिमिलर टाइप का है, अपर अटलांटिक वाटर फ्लो और जो डीपर अटलांटिक वाटर फ्लो है इनमें बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। लेकिन अगर आप फार राइट साइड का डायग्राम देखो तो ये है Arctic Ocean का डोमेन या फिर Arctic Ocean का पानी। यहां पे आपको मिलते हैं स्ट्रेटिफिकेशन, मतलब एक आइस की लेयर है, उसके बाद कोल्ड वाटर है, उसके नीचे एट द डीपर लेवल फिर से आइस जम रहा है धीरे धीरे। तो ये स्ट्रेटिफिकेशन काफी एनहेंस्ड है आर्कटिक रीजन में। और जो हम लोग बात करने वाले हैं बैरेंट सी, एक फ्रंटियर रीजन में, फ्रंटियर मतलब जहां पे फ्रंट बनता है, जहां पे अटलांटिक का पानी और आर्कटिक का पानी मिल रहा है, एक फ्रंट बन रहा है यहाँ पे। इस फ्रंटियर रीजन में अगर देखो तो आर्कटिक रीजन से सबसे पहले तो आइस आता है इस तरफ से, और अभी जो साइंटिस्ट कह रहे हैं मीथेन की मात्रा बढ़ने से ये जो आइस का इन्फ्लक्स है वो बैरेंट सी की तरफ कम हो रहा है, मतलब एक इंपैक्ट ऊपर से हो रहा है। और अगर हम डीपर चले जाए पानी के नीचे तो डीपर मैंने आपको बताया अटलांटिक ओशंस डीपर जाएंगे और ये जो डीपर वाटर है ये धीरे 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 गर्म पानी बैरेंट सी की तरफ जा रहा है और यहां पे नीचे आइस फॉर्मेशन नहीं होने दे रहा है। ऑलरेडी अगर हम लोग बात करें हेलोक्लाइन की, Arctic Ocean में हेलोक्लाइन मतलब जो सैलिनिटी की लाइन होती है जो वाटर को डिवाइड करता है वो बहुत ही कमजोर होती है, मतलब आपको इतना ज्यादा डिस्टिंक्ट सैलिनिटी का डिफरेंस नहीं पता चलता है as compare to Arctic Ocean. तो वही आप देख सकते हो अभी बैरेंट सी में भी। तो बैरेंट सी में हो क्या रहा है, दोनों तरफ से प्रॉब्लम चल रही है, ऊपर से आपको ज्यादा आइस नहीं आ रही है, नीचे से आइस अटलांटिक का पानी बनने दे नहीं रहा है, तो इसकी वजह से इस पर्टिकुलर रीजन का पानी अटलांटिक की तरह बन रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पे कलर डिफरेंशिएशन भी दिया गया आपके समझने के लिए। तो अगर मैं इन शॉर्ट आपको बताऊं तो Arctic Ocean में जो सी आइस है ईच ईयर जो आता है सेंट्रल Arctic Ocean से ब्लो हो ब्लो होके आता है विंड की वजह से एटसेट्रा, उसका इन्फ्लक्स कम हो चुका है और बैरेंट सी में इसी की वजह से सैलिनिटी की मात्रा कम होती है, पानी का टेम्परेचर भी कम होता है। ये इन्फ्लक्स तो एक कम हो चुका है, इसके अलावा जो अटलांटिक का पानी गर्म है वो और भी गर्म हो रहा है बिकॉज ऑफ ग्लोबल वार्मिंग, जिसकी वजह से बॉटम में वो आइस फॉर्मेशन नहीं होने दे रहा है। तो इन जनरल अगर मैं बैरेंट सी की बात करूं या फिर Arctic Ocean की, Barents Sea is part of Arctic Ocean, तो Arctic Ocean को दो तरफ से हिट हो रहा है, डबल डबल वैमी हो रही है, एक तरफ से टॉप ऑलरेडी ग्लोबल वार्मिंग है और एक तरफ से बॉटम अभी जो अटलांटिक का गर्म पानी आ रहा है वो आइस फॉर्मेशन होने नहीं दे रहा है। तो इसी प्रोसेस को कहते हैं atlantification. प्लीज मैं व्यूअर से एक अनुरोध करना चाहूंगा कि आप इमेजिन कीजिएगा Regarding the water layers, ऊपर लेयर है, नीचे लेयर है, the Atlantic Ocean water is moving from bottom and it is not allowing ice formation in the Barents Sea. तो ये तो हो गई atlantification की बात है। और अगर मैं एक कॉन्सिक्वेंस या इंपैक्ट की बात करूं तो अभी फिलहाल तो साइंटिस्ट ने ये कंजेक्चर करने से मना किया है कि कितना मीथेन रिलीज होगा, क्या होगा in general impact over the entire world's climate. But हम लोग एक अंदेशा तो लगा सकते हैं कि मीथेन ज्यादा हो रहा है तो ग्लोबल वार्मिंग तो एम्पलीफाई होगी ही होगी, और अगर ग्लोबल वार्मिंग हो रही है तो ऊपर वाले लेयर में भी और नीचे में भी इंपैक्ट हम लोग देख सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ा इंपैक्ट होगा ओशन सर्कुलेशन के ऊपर। इस ओशन सर्कुलेशन की वजह से weather patterns are going to get disrupted, और सबसे बड़ा खतरा है मरीन लाइफ को। कंप्लीट फूड चेन या फूड वेब डिसरप्ट हो सकती है, मछलियों की डेथ हो सकती है, मरीन ऑर्गेनिजम्स की डेथ हो सकती है, जो बहुत ही सेंसिटिव है टेम्परेचर को लेकर, उनके साथ बहुत खतरा हो सकता है, एडवर्स कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। तो ये तो आने वाला समय ही बताएगा। अगर इस चीज़ पे कोई डेवलपमेंट आएगी, मोसैक की कोई रिसर्च आएगी, तो हम आपको जल्द से जल्द लाते रहेंगे StudyIQ पर। मैं अपना डिस्कशन एंड करना चाहूंगा एक क्वेश्चन के साथ, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है कॉम्पिटिटिव exam के लिए। सवाल कुछ इस तरह के आ सकते हैं। अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपल क्वेश्चन है, what is atlantification, discuss the impact of atlantification focusing on the marine life, किस तरह का इंपैक्ट हो सकता है। या फिर एक Prelims में सवाल आ सकता है कि क्या है atlantification, टर्म थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, यहां पे ऑप्शन दिए गए हैं। नॉर्मली कुछ ऐसे ही सवाल आते हैं जहां पे they tend to confuse you playing around with options. That is it from my side on this part of discussion. I hope this was informative for you. Thank you very much. Jai Hind.